हेई वाईटी वैंस की हल चाल welcome back to dacana दोस्तों आप जिस travel डेस्टेंशन का वाईटी भारत पर पिछले दो से तीन वहीनों से इंतजार कर रहे थे लगातार comment करके आप पूछ रहे थे की इस travel डेस्टेंशन के बारे में वीडियो लेकर कैया है मैं बस वेट कर रहा था वो best suitable time आने का जब ये आपको package का description दिया जाए वीडियो बना करके लाया जाए तो आज YT भारत पर मैं हाजर हूँ आप लोगों के लिए इंडिया के most happening beach destination जिसका नाम है गोवा की वीडियो ले करके जिसमें मैं बहुत सारी आपको information देने जा रहा हूँ एक एक करके सबसे पहले आपको बताऊंगा गोवा के सबसे cheapest package के बारे में आप कैसे book करा सकते हैं इस package को जब मैं बता दूँगा तो इसको book कराने के लिए वीडियो के title और description में दिये गए travel company पे call करके आप इसे book करा लिजे और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा 10 best tourist places in गोवा जिसको आपको घूमना ही घूमना चाहिए और बहुत सारी आपको बाते बताऊंगा जो गोवा में घूमने से पहले आपको ध्यान में रखनी चाहिए कैसे आप कम से कम पैसा खर्च करके पूरे गोवा की share कर सकते हैं ऐसी बहुत सारी जानकारिया आपको इस वीडियो में देखने में आएंगी उससे पहले दोस्तों वाइटी भारत का लगातार आप लोग सपोर्ट कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे लेकिन उसको बनाए रखने के लिए आपको वाइटी भारत को सब्सक्राइब करना होगा इसके लिए नीचे देखे रेड रंग का यहाँ पर सब्सक्राइब बटन आ रहा है जाके क्लिक करिए सबसे पहले साथ ही में लगे बेल आइकन को ज़रूर दबाईए और आल को नहीं सेलेक करोगे तो आगे नॉटिफिकेशन नहीं मिलेंगी और आपको इंडिया और अबरोड के इतने सारे ट्रेवल डेस्टेंशन के यह बहुत इंफॉर्मेटिव और इंटरस्टिंग वीडियो की जानकारी आपसे शायद मिस हो जाए बने रहिए स्टे टिंड होने के लिए वीडियो को जादा से जादा आपनो लाइक करें तका मेरा मुराल जो है बूस्ट हो सके और इसी तरह की बहुत ही इंफॉर्मेटिव जानकारी में लगातार आप लोगों के लिए लेकर के आता रहूँ आईए शुरू करते हैं चलते हैं अपने लैपटाप की स्क्रीन में और एक एक करके जो मैंने आपको जानकारियां बताई देना स्टार्ट करते हैं आईए चलते हैं दोस्तों चलिए दोस्तों हम आ चुके हैं लैपटाप की स्क्रीन में और थ्री नाइट गोवा का ये बहुत इंटरस्टिंग पैकेज आपको बताने वाला हूँ जिसकी कॉस्ट आएगी आपको 5000 रुपीस पर परसन इस पैकेज में हम आपको होटल परवाइट करने वाले हैं केज रिवर वियू रिजॉर्ट या इस से सिमिलर ये रिवर वियू रिजॉर्ट जो है वो गोवा के बागा बीच पर है जो बहुत ही प्राइम लोकेशन है और बहुत ही फेमस बीच है गोवा के अंदर जो आपकी रूम केटिगरी होने वाली है वो सुपीरियर एसी रूम होने वाले हैं आइटनरी की बात करें तो फर्स दे पर आपको पिक अप किया जाएगा गोवा एरपोर्ट या रेलवे स्टेशन से जहां भी आप पहुँचते हैं उसके बाद डे टू और त्री पर आपको फ्री ल करिए और इसके बाद जो आप नाइट लाइफ को एंजॉई करना चाहते हैं किसी भी रेस्टोरेंटे ने बैठिये पब में बैठिये बीचेस पर जो पार्टी हो रही है इसको एंजॉई करिए वो सब आप एक्सपोर करिए वो आपके अपनी कॉस्ट पर होने वाला है कॉ होटल के अंदर वाइफाई में इस पैकेज के अंदर और अल एपलिकेबल होटल टैक्सिस सब इस 5000 रुपीस पर परसन के चार्जिस में इंक्लूडिड हैं तो देर किस बात की फ्लाइट या अपनी ट्रेन को बुक करवाईए गुवा जाईए और टेंशन को भूल जाईए अब दोस्तों समझदारी वाली आपको असलियत में बात बताता हूँ कि इस पैकेज को हमने इस तरह से क्राफ्ट किया है कि बहुत ही कम दामों में आप अपनी रिक्वार्मेंट को पूरा कर लें क्योंकि आगे जो टाइम आने वाला है वो वैलेंटाइन डे है वो आगे हो क्राफ्ट करके लाया हूँ जिसमें आपको जो सबसे पेंट पॉइंट होता है उसको मैं दूर कर रहा हूँ होटल की बुकिंग होटल का पिक अप और ब्रेक फास्ट उसके बाद तो आपको जो चीजे हैं वो घुमना फिरना होगा और घुमने फिरने के बारे में आपको म हैं जो सबसे दा फेमस बीचिस हैं जहां पर आपके आप एक्सप्लोर कर सकते हैं वह भी मैं आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं बने रहीगा वीडियो पर लास तक और उसके बाद इसको जब आप लोकल साइट सिंग को आप करेंगे तो आप अगर पैदल जा है क्योंकि आप खुद वहां पे लोकल फूड को जाकर के इंजॉय करिए खाइए पीजिए और होटल की इस फूड से आप टेंशन मुक्त रहिए जो मन करना है वो खाइए सस्ता खाना है महिंगा खाना है जो भी खाना है खाइए इस पैकेज में हमने इसलिए वो सब चीज करें या वर्टसप करें और उनसे इस पैकेज को बुक करवा लें यह समर तक पैकेज वैलिड होगा आपका 30 जून तक इसकी वैलिडिटी होने वाली है अब आपको आगे मैं गोवा के बारे में बहुती इंटरस्टिंग और इंफॉर्मेटी जानकारी एक एक करके देने ज कर रहा हूं इसमें गोवा के दस प्रमुक प्रेटन इस्थल बता रहा हूं मैं तुरिस्ट प्लेसिज इन गोवा इन हिंदी के अंदर सबसे पहले आपको बताऊंगा बागा बीच के बारे में जो उपर मैंने होटल बताया उससे मात्र एक किलो मीटर की दूरी पर है आप करते हुए इस बागा बीच तक बहुती आसानी से पहुंच सकते हैं अब गोवा के इस बागा बीच के बारे में आपको बतायता हूं गोवा के प्रेटन के सल गोवा बागा बीच प्रेटन को की आकरशन का केंद्र है उत्तरी मतलब नौर्थ गोवा में बागा समुदर किनारे पप, दुकाने, नाइट क्लब और वाटर स्पोर्स गतिविदिया एक्टिविटी मिलेंगी जिन में केले की सफारी यानि की बनाना राइड, स्पीड बोट, पैडल बोटिंग, पैरा ग्लाइडिंग, सर्फ बोटिंग और बहुत कुछ आपको यहाँ पर करने के केलंगुट बीच, केलंगुट बीच पर क्या कैसा विदाएं हैं आप फोटोग्रैप्स में देख रहे होंगे, कैसा नजारा है, अब इसके बारे मां को बताता हूँ, गोवा में सबसे बड़ा समुद्र टट केलंगुट बीच को समुद्र टट की रानी के रूप में भी जाना जाता है, कलंगुट बीच एक चार मील लंबा समुद्र टट है, जो बागा और केंडोलिम समुद्र टट के बीच में स्थित है, यहां आप पैरा सेलिंग, वाटर स्कींग, विन्ड सर्फिंग, टालफिन डिप के साथ रुमांच कर सकते हैं, तो आप देख रहे अलग अलग बीच में लगबग, अलग अलग तरीके के खान पान और आपको एक्टिविटी करने को मिल जाएंगी, पैदल ही घूमें में रेकॉर्डिंग, हर एक डेड़ किलोमेटर पे आपको बीचिस मिलेंगे, पैदल मस्ती में घूमें, फुल डे आपको इस पैकेज मे हम प्रवाइट कर रहे हैं, घूमने फिरने के लिए, कोई जरुत नहीं है कि आप लोकल साइट सिंग के लिए कोई टैक्सी हार करें, खुद ही जाएं और इंजॉय करें, यहां गोवा में दो दिनों में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगों में से एक है, खास कर कि यद 2019 में ट्रिप एडवाइजर के नुसार अगोडा समुदर्टट एशिया के सबसे अच्छे समुदर्टटों में एक माना जाता है, जो शीर्ट पर है, यह प्रटको को प्राचीन परिदर्श और प्राचीन गड़ की प्रिष्ट भोमी से परिचित कराता है, समुदर्टट हन इसर करने के लिए आपको महौल मिल जाता है, जो आपको रिक्वाइड होता है, यहां आप बीच के किनारे कई दुकाने, कैफे, बार, योग केंदर और मसाच पालर भी प्राट करेंगे, जहां पर जाकर के आप सुधाय ले सकते हैं, अब चलते हैं, बीचे से निकल करके, अगोडा फोर्ट पर चलते हैं, अगोडा फोर्ट, इसके बारे आपको बताते हैं, गोगा के प्रेटंग इस्थल अगोडा किला उत्तरी गोगा में एक सत्रवी शदी का पुर्तगाली किला है, एक्चली मैं आपको पूरे गोगा के अंदर, जो आपको आर्किटेक्चर मि यह अगवाडा किला इस्तित है, पुर्दगालियों ने इस किले का निर्माण मराथा और डचों के खिलाफ रक्षा के रूप में किया था, यहां एक गहरी सूखी खाई है और एक तेरे मीटर उचा प्रकाश स्थम्भ है, लाइट हाउस है जिसका निर्माण 1864 में किया गया किले के भीतर कई इमारतें अभी भी बहुत अच्छी इस्तती में उपलब्द हैं जहां पर जा करके आप देख सकते हैं, प्राचीन परिद्रश में आप अपने को खो करके अनुभाव कर सकते हैं उस समय के नजारों का, बोम जीसस बेसिलिका चर्च, बैसिलिका और बोम ज जीसस चर्च, बहुत ही फेमस चर्च है, गोवा के प्रेटनिस्तल बोम जीसस बेसिलिका चर्च के गोवा के सबसे महत्पूर्ट परत्रे को सुलमे से एक है, जिसमे सेंस फ्रांसिस जेवियर के शरीर की अविस्थित बाड़ी रखी गई है, चर्च को 1605 में बनाया गया थ और संति के शरीर को 1622 में लाया गया था, यहां से यह अपने ग्लास मकबरे में रखी है, माडर्न आर्ट की एक गैलरी भी बेसिलिका चर्च का अपना एक हिस्सा है, अब चलते हैं छटे प्रेटक स्तल के बारे मां को बताते हैं, जो पूरा पार्टी का केंडर है सन बन फे अपनी तरह का सबसे बड़ा आयोजन है, यह कारिकरम लगवत तीन दिन चलता है और दुनिया के कुछ प्रशिद डीजे द्वारा मन को लुभाने वाले प्रदरशनों से यह फेस्टिवल हमेशा हरा भरा रहता है, जब यह स्टार्ट होता है, इसके लिए आपको स्पेशल टाइमिंग को चूज करना होगा और जाना होगा, अभी आपको इस समर्ज में तो मिलेगा नहीं, अब चलते हैं, टीटो कलब गोवा, सिगनेचर है टीटो कलब गोवा, गोवा के प्रेटेंसर टीटो कलब में सबसे लोग प्रियर नाइट लाइफ इस्थानों में से गीना जाता है, कलब टीटो एक नाइट कलब है, जो इस छेतर में सबसे अधिक होने वाले कारक्रमों में कुछ की मेजबानी करता है, कलब टीटो अत्यदिक अनुशनसित है, यदि आप गोवा में राद भर शराब पीना और डांस करना चाहते हैं, तो फिट टीटो कलब आपके लिए परफेक्ट प्लेसिस में से एक है, अब चलते हैं आठवे प्लेस पर चपूरा फोर्ट गोवा के प्रेटर से चपूरा के लिए अपनी इत्यास के लिए लोग प्रिया चपूरा किला गोवा के प्रमुख प्रेटक स्थलों में से एक है, चपूरा किला उत्री गोवा में है वागा टोड समुद्ध टट के किनारे है करीब है चपुरा के लिए में वालिवूड की मशूर फिलम दिल चाहता है को यहां फिलमाया गया चपुरा किला गुवा का एक अच्छा प्रेटकिस्तल है वर्तमान भौन का निर्मान सत्रे सो सत्रे में किया गया था चपुरा जरना गोवा करनाटक सीमा परिस्त है और भारत के दर्शनिय इस्थल और यह देश के सबसे मुचे जरनों में से एक जरना है जिसकी मुचाई एक हजार सत्रे मीटर और शिखर लगबग सौ फिट चौड़ी है बहुत पानी होने पर मांसून में दूस सागर जल परपाज जैस अपने उफान पर होता है अब चलते हैं लास्ट बट नॉट लीस्ट गोवा में बहुत सार प्रेटक स्थल हैं उसमें से एक और दसवे नमबर पर चर्च ऑफ अवर लेडी ऑफ इमेकुलेट कंसेप्शन आप जा सकते हैं यह गोवा में सबसे अधिक देखे जाने वाले स् जो मंडोवी ब्रिज के करीब है यह पहली बार 1541 में एक चैपल के रूप में बनाया गया था और हर साल 8 दिसंबर को यहां पर एक पार्टी होती है जिसमें कई स्थाने लोग और प्रेटक भी शामिल होते हैं तो दोस्तों मैंने आपको यह पूरे 10 के 10 प्रेटक इस्थल गोवा में बताए जो जब भी आप जाते हैं गोवा में तो इनको जरूर आप घुमेंगा और मैं आपको एक बर फिरसे बताएता हूँ गोवा में दो आपके हिस्से हैं में नॉर्थ गोवा जहां पर नाइट लाइफ है, एंजॉइमेंट है, बहूत अच्छे बीज़्िस हैं और शांत अगर लोकेशन पे जाना चाहें तो साउत गोवा को भी प्रिफर कर सकते हैं लेकिन आपको कम समय में अच्छी रिए गुमना है तो नौर्थ गोवा जाएं उसके लिए ये पैकेज उसी को फोकस करते हैं ने बनाया था पांच हजार रुपे मात्र खर्च करके आप गोवा पहुँचिए और उसके बाद खुट डिसाइड करिए कि आपको वाक करते हुए गोवा का लोकल साइटनिंग करनी है या आपको डेस्टेंशन पर पहुँच जाएए बहुत ही खूबसूरत यादों के साथ उमीद करता हूँ वाईटी भारत की जानकारी आपके लिए बहुत ही लापदायक साबित होगी इस पैकेज को बुक करने के लिए जैसे मैंने बताये वीडियो के टाइटल और डिस्क्रिप्शन दिये के ट्रैवल कंपनी के नंबर पे कॉल करें संपर्क करें और अगर कोई भी सवाल आपके रह जाते हैं तो वाईटी भारत पर कमेंट करके आप पूछ सकते हैं मिलते हैं इस तरह के बहुत ही अगले इंटरस्टिंग और इंपॉर्मेटी वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत दोस्तों नमस्कार सब्सक्राइब कीजिए वाईटी भारत चैनल को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लिटिस्ट वीडियो और वो भी बिलकुल फ्री में